एलो एवरिवन गाइस यह रिवेनि इंजिनेरिंग के देख पर देखते हैं कि इस शेयर के रिजरल से यहाँ पर कैसे आये है तो शुरूरवात करेंगे हम यहाँ पर इस शेयर के टॉटल इंकम से तो इरली बेसिस में यहाँ पर जो इंकम है वो अराउंड यहाँ पर 1439.57 करोड था जो quarterly basis में increase होके 1540.38 करोड यहां पर हो किया है quarterly basis में यहां पर जो share की income है वो increase हुई है और total expense yearly basis में 1349.81 करोड था जो quarterly basis में increase होके 1498.78 करोड यहां पर हो किया है अब बात करते हैं profits की तो वो yearly basis में 67.8 पैसे से अब जो है यहां पर 26.21 करोड हो गया है यानि profits यहां पर share की decrease होए है और earning पर share की बात करें तो वो 3 रुपे से अब जो है 1 रुपे हो गया है तो overall analyze करके देखे तो profits की वज़े से यहां पर जो share की result है वो थोड़े बहुत अच्छे नहीं देखने को मिले है price level की बात करें तो इस मन तक का share का maximum target अभी यहां पर 448 रुपे देखा गया है maximum target इस मन तक का 450 रुपे यहां पर जाने वाला है तो hold करके रखना चाहे तो आप next quarter तक के perspective से या अपने own risk में आगे long term के perspective से भी hold करके रख सकते हैं